हाई मेरे यूटूब फैमली कैसे हैं आप सब लोग जैसा कि जानते हैं कि इस समय में परजन टाइम में जो है इलावाद की धरती पे रहराम तो काफी लोग मेरे मित्रगर जो आजमगर से जुड़े हुए हैं जो इलावाद आना चाहते थे आना चाहते हैं और मुझसे बार पर पूछ रहे हैं कि भीया यहां का रूम रेंट कैसे है और खर्चा कितना बैठ जाता है और बढ़ यहां कोचिंग कुनसी है यह सब काफी कुश्चन आ रहात है तो मुझे लगा क्योंना एक इस टॉपिक पर वीडियो ही बना दिया जाए और अपना ही कुछ हनबोस सेर करके आपको बता दिया जाए कि मैं संदोजार 14 से इलावाद की पाउन दर्ती पे था और इलावाद की यह खासियत है कि अगर आप इलावाद आते हैं तो आपको इलावाद की धर्ती जो आपको खाली हाद यहां से नहीं भेजेगा और कहीं अगर चले चाहिएगा अगर मन तन से अपने 100% दे रहे हैं पढ़ाई के छेतर में तो मुझे नहीं लगता कि आपको सबलता नहीं मिलेगी लेकिन इलावाद का भौकाल को दूसरा है यहां अगर कोई आ जाता और उसका पढ़ने का मन नहीं भी कहता है तब यहां के लड़ अगर आप प्राइबीट कॉलेश जो है और और अगर आप इन्वर्स्टी से करना चाहते तो वह भी सही है आप तब इन्वर्स्टी से ही आके बेट कीजिए और मुझे लगता है कि अगर आप इन्टर पास करके आएंगे तो आपका डेट आप बर्त काफी कम होगा अभी औ सब्सक्राइब के बैच में तो आप जरूर आईए और यहां जो है आप कॉलेश अटेंट करिए मैं तो कहूंगा कि आप इलावाद इन्वर्स्टी का फाम डाली और इलावाद में जिस भी कॉलेश को अगर आप के मन मुताबिक ट्रेट आपको यहां पे मिल ला है तो आप अगर आपको सरकारी नोकरी लेना तो आपको कंपटीशन के दौर से गुजरना पड़ेगा ऐसा कुछ है लेकिन आपको बुरियत ना फिलो इसलिए मैं आपको बता रहा है कि आप इलावाद इन्वर्स्टी में एडमीशन करा सकते हैं और अगर आप एडमीशन नहीं कराना इसलिए सपी तो इसलatा कहा कहा रहते हैं आपको बता हुआ तो तलेयर गन्ज में लड़ी में लड़ी में लड़के रहते हैं इसके दो निकिए लड़िया वह रहते पर ईYahabash चे इस या यहां का किराया अगर जहां तक मुझे लगता है तीनों अस्थान पर जहां तक मैंने एनलाइज किया कि काफी दिनों का रहने का experience होने की वज़ा से मुझे इन सब चीछ के बारे में काफी जानका रही हो और मैंने अपना चैनल इसी के लिए भी create की भी किया तो अगर आप इन रहते हैं तो दो लोग के लिए आपके कमरे के हिसाब से आपके कितना पड़ा आपका कमरा उसके हिसाब से डिपेंड करेगा अगर आपका कमरा थोड़ा भी बहुत बढ़ा होता है एक लोग के पेच्छा तो आपका तुरुंत किराया बढ़ जाएगा किराया आपका दो ल अगर आप तीन लोग रहना चाहते हैं तो आप 5000 या 4500 के अंदर इन मतलब आपको मिलेगा रूम इन तीन अस्थानों पर इतना ही रूम चल आई समय और सिंगल वाला मैंने आपको बता और कुछ अस्थानों पर यह दोनों लोकेशन तीनों लोकेशन में बता रहा हूं कहीं कह विजलू कबल एड रहता है और कहीं पर विजलू कबल ड़ नहीं रहता है तो एसा कुछ है इन तीनों अस्थानों से इलहावाद की दूरियां इलहावाद दूरिया बगाडा 2500 यह इतना आ तो यहां से नाइनी फापा मुथ इधर साइड भी बहुत लड़के रहते हैं इलाहबद के हर को नों में जो लड़के रहते हैं और खर्चे की तना लग जाता है अपना आपको खर्चा बताता हूं लेकिन मेरे से आप खर्चे से अनलाइन कीज़्ा है। कि मेरा अंदाधिन खर्चा रहता है। मेरे बड़े भाई सपोर्ट रहता है। mixes लेकिन अपको अगर सिंगल एक्षिते है are common designsto快 कर आएंगे इसलिए आपका ज़्याता खर्चा नहीं बैठेगा और सिंगल लेता है तो कुछ ज़्याता खर्चा बैठता जहां अगर आप अगर कोचिंगों की मैं बात बताओं कि कौन सी कोचिंग आपके लिए बैठर रहेगी तो आपने प्रफ्रेंस की हिजाब से देख सकते हैं मुझे तो अधिक तर बहुत कूचिंगे अच्छी है और जहां से मैं किया तो मैं एक सीट से करके पास हुआ हूं लेकिन इस महरूप अच्छे चल रहे हैं यहां पर उतका स्कूचिंग भी है लेकिन उतना सक्से नहीं हो पाया जितना होना चाहिए तो जितना आज सोसल मेडिया पर भॉकाल है उसका तो ऐसा कुछ रहा और आपको यह इंफॉर्मेशन कैसे लगी आप ज़रू कमेट से ने बताई तुझे जह यहांद जला है यह प्रयागा राज शंग में गळीजा है वहला है